नूरपुर ब्लॉक में वन मंत्री राकेश पठानिया के प्रयासों द्वारा फीना सिंह नहर का काम जोरों शोरों से चला हुआ है। इस नहर से कई पंचायतों के किसानों को खेतीबाड़ी में लाभ पहुँचने वाला है। लोहारपुरा पंचायत उप प्रधान जोगिंद्र सिंह ने कहा कि हमारे क्षेत्र के गाँव लोहारपुरा, देवभराड़ी के लोगों को कांग्रेस सरकार के समय में फीना सिंह नहर को बनाने के लिए कहा जाता था, पर जब चुनाव हो जाते थे, सब कुछ भुला दिया जाता था। मगर जब विधायक राकेश पठानिया उन्नीस में चुनाव जीते तो उन्होंने फीना सिंह नहर को बनाने के लिए काफ़ी लड़ाई लड़ी। उस समय मुख्यमंत्री प्रोफेसर प्रेम कुमार धूमल के प्रयासों द्वारा फीना सिंह नहर का शिलान्यास किया गया। वन युवा सेवाएँ एवं खेल मंत्री राकेश पठानिया का कोटि कोटि धन्यवाद करते हैं, जिनकी बदौलत ऐतिहासिक काम जोरों से चला हुआ है। मंत्री राकेश पठानिया ऐतिहासिक काम करते हैं, न कि कांग्रेस पार्टी की तरह केवल झूठे वायदे करते हैं। इसके बदौलत लोहारपुरा पंचायत व सुलियाली पंचायत में पीने के पानी के टैंक भी बनाए गए हैं। मंत्री राकेश पठानिया द्वारा किए गए प्रयासों से जो कार्य हो रहा है, इससे कई गाँवों के लोगों को लाभ होगा। हम सभी मंत्री राकेश पठानिया का आईपीएच विभाग, लोक निर्माण विभाग सभी का धन्यवाद करते हैं। हमने जब भी किसी को जनहित के कामों के लिए कहा है, हमें किसी ने भी मना नहीं किया है।
हमारे माननीय पत्रकार मित्र जी, हमारे नूरपुर और के नेरा और सौड़ा और लोहारपुरा देवभराड़ी के लोगों को कांग्रेस के टाइम में यही होता था कि फीना सिंह नहर, फीना सिंह नहर, फीना सिंह नहर। लेकिन जब इलेक्शन हो जाते थे तो फीना सिंह का फाना सिंह बन जाता जी। लेकिन जब उन्नीस सौ अठानवे में जब इलेक्शन माननीय विधायक श्री राकेश पठानिया इलेक्शन जीता तो उस वक्त टूरिज्म डिपार्टमेंट के वाइस चेयरमैन, उस पर बाद में वो चेयरमैन बने। उन्होंने इस फीना सिंह नायर के लिए इतनी लड़ाई लड़ी कि मतलब उस वेले प्रोफेसर प्रेम कुमार धूमल जी माननीय मुख्यमंत्री जी थे और उनके प्रयास से उन्होंने शिलान्यास किया सदमा में। और आज मैं वन मंत्री एवं युवा खेल मंत्री जी का मैं धन्य कोटि कोटि धन्यवाद करता हूं कि पत्रकार मित्र जी, आपने सब कुछ देखा कि ऐतिहासिक काम कैसे चल रहा है। इसको कहते हैं राकेश पठानिया। राकेश पठानिया जो है ऐतिहासिक काम करता है और कांग्रेस जो है वह झूठी सरकार है। और मैं माननीय राकेश पठानिया जी का धन्यवाद करता हूं कि लोग कहते हैं कि जी राकेश पठानिया फोन नहीं उठाता है। मैं कहा मैं मन्नी लैंदा, मैं फोन नहीं उठांदा ऐ जी, ओह् मतलब मिलदा नहीं। मैं जी मन्नी लैंदा मिलदा नहीं, लेकिन तुसीं राकेश पठानिया दिक्खना या उसदा कम्म दिक्खना या उसदा चम दिक्खना, उसका ऐतिहासिक ग्राउंड में देखो कैसा काम चल रहा है। मैं इसके लिए वन मंत्री एवं युवा खेल मंत्री जी का कोटि कोटि धन्यवाद करता हूं। आज टैंक को देखो, मेरा टैंक कैसे बना हुआ है और लाइनों का काम कैसे चला हुआ है। मैं पूरे डिपार्टमेंट आईपीएच पीडब्ल्यूडी और ब्लॉक डिपार्टमेंट और पूरे डिपार्टमेंट का कोटि कोटि धन्यवाद करना चाहता हूं कि मैं किसी भी डिपार्टमेंट को जो भी काम बताया, वन मंत्री जी मेरे को किसी ने अभी मना नहीं किया। इसके लिए वन मंत्री जी का कोटि कोटि धन्यवाद।
पीएलटीवी के लिए नूरपुर से भूषण शर्मा की रिपोर्ट।